हेलो बच्चों, क्या हाल है सबका। तो आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं which is black body radiation. तो black body radiation एक इस तरह का फिजिकल फिनोमिना है जिसने नाइनटीन सेंचुरी के एंड में और ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा physics की जो कम्युनिटी है, साइंटिस्ट की कम्युनिटी है, उनको परेशान करके रख दिया, क्योंकि ये एक ऐसा फिनोमिना था जो लाइट के वेव नेचर से एक्सप्लेन नहीं हो रहा था। लाइट का ड्यूअल नेचर होता है, मतलब light can be treated as waves, transverse waves, और in some cases it can be treated like photons और पार्टिकल्स। ये जो कॉन्सेप्ट है ड्यूअल नेचर ऑफ लाइट, ये बहुत सारे इस तरह के फिजिकल फिनोमिना थे जो लाइट के वेव नेचर को कंसिडर करके एक्सप्लेन नहीं हो पा रहे थे। तो अब वहां पर जो हमारी साइंटिफिक कम्युनिटी थी, जिसमें सर आइंस्टाइन थे, प्लैंक थे, वो सब लोग जो हमारे पास एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स हैं, जैसे black body radiation का भी मैं आपको एक्सपेरिमेंटल ग्राफ दिखाऊंगा, उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे with the help of some new physics, क्योंकि वहां पर कुछ न्यू आइडियाज की जरूरत थी हमें। उनके बिना, जैसे मैंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला आपको लेक्चर जब मैंने बताया था quantum Mechanics वाली प्लेलिस्ट में, वहां पर भी ये चीज हमने डिस्कस करी थी कॉम्पटन इफेक्ट में, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, कि ये इस तरह के फिनोमिना है जिनको आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते अगर आप लाइट को एज ए वेव मानोगे। इसी तरह से जो black body radiation है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इसी तरह का फिनोमिना, और ये बहुत डे टू डे लाइफ में हमारे आसपास होती है ये चीज जो black body radiation है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आपने कभी किसी मेटल के पीस को गर्म होते हुए देखा हो, जैसे भट्टी होती है, वहां पर एक लोहे का टुकड़ा है, जैसे उनको उसको हम हीट कर रहे हैं, तो जब हम उसको हीट करते हैं, एनर्जी देते हैं, तो क्या होता है, वहां से लाइट एमिट होती है, radiations एमिट होते हैं। तो जैसे ये मान लीजिए एक मेटल का पीस है और आपने इसको ना एनर्जी देनी शुरू कर दी, ठीक है, बहुत ज्यादा एनर्जी देनी शुरू कर दी, हीट करा हमने इसको, तो यहां से ना radiations एमिट होते हैं। स्टार्टिंग में तो कुछ इस तरह का फिनोमिना होता है कि आपको कोई रेडिएशन नजर ही नहीं आता, मतलब वहां से radiations तो एमिट हो रहे हैं, मतलब अगर आप इसको थोड़ा गर्म करके इस लोहे के टुकड़े को, हम आयरन मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, इस लोहे के टुकड़े को, इस पीस को अगर आप हाथ लगाओगे तो आपको नजर तो कुछ नहीं आ रहा। मान लो मैं बर्नर भी हटा दूं और मैंने वहां रखा हुआ है और गर्म है वो, है ना, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने इसको हीट किया है, तो आपको देखने में तो आम जैसे लोहे का टुकड़ा होता है उसी तरह का नजर आएगा, और आपको क्या पता उसका टेम्परेचर कितना है, आप उसको हाथ लगाओगे वो गर्म होगा। तो मतलब वहां पर जो उसके जो एटम्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स हैं, they are vibrating with some higher energies, और उस वजह से उसका टेम्परेचर जो है वो ज्यादा है, तो वहां से radiation एमिट होते हैं। जो रेडिएशन हमें नजर नहीं आ रहे वो बेसिकली इंफ्रारेड radiations होते हैं। लेकिन अगर आप इसको और गर्म करते चले जाओ और गर्म करते चले जाओ, तो एक टाइम ऐसा आता है जब यहां से जो रेडिएशन निकल रहा है वो रेड हॉट कलर का आपको नजर आता है, रेड कलर का, और फिर आप उसको और हीट कर रहे हो, धीरे धीरे वो कलर जो है वो येलो में चेंज होता है। तो रेड में रहेगा पहले, फिर येलो में चेंज होगा, फिर धीरे धीरे ये वायलेट में चला जाएगा और लास्ट में ये वाइट भी हो जाएगा। तो इस तरह से जो रेडिएशन एमिट हो रहे हैं उनके, उसके कलर्स को अगर हम ऑब्जर्व करें तो हम देखते हैं कि टेम्परेचर के बढ़ने के साथ साथ जो वहां से हीट radiations या अगर लाइट की फॉर्म में अगर आपको कुछ नजर आ रहा है तो हम लाइट रेडिएशन भी बोल सकते हैं, वो radiations जो विजिबल रेंज में आ रहे हैं उनका कलर चेंज हो रहा है, वो कलर धीरे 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 जैसे जैसे हम गर्म कर रहे हैं चेंज हो रहा है। अब हर किसी रेडिएशन की ना अपनी एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम बोलते हैं वेवलेंथ, या हम उसके रेसिप्रोकल एक प्रॉपर्टी होती है फ्रीक्वेंसी। अब आप अगर फ्रीक्वेंसी लिखना चाहते हो तो वो सी बाय लैम्डा, ये वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, और सी यहां पर स्पीड ऑफ लाइट है, वो एक कांस्टेंट पैरामीटर है जो चेंज नहीं होता। अगर आप किसी, आ, किसी रेडिएशन की बात करें, हायर फ्रीक्वेंसी रेडिएशन की बात करें, तो उसकी जो वेवलेंथ है वो छोटी होगी, कम होगी। अगर आप कम फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे हो तो मतलब वेवलेंथ इंक्रीज कर रहे हो। तो ये दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। आई होप आपको ये चीज पता है। अब यहां से तो बहुत सारे radiations निकल रहे हैं अलग अलग कलर्स के, या हम कह रहे हैं व्हाइट कलर के निकल रहे हैं या येलो कलर के, रेड कलर के निकल रहे हैं। अब रेड है तो मतलब एक पर्टिकुलर वेवलेंथ आपको नजर आ रही है, धीरे धीरे वो येलो हो रहा है, फिर वो वायलेट जा रहा है, फिर धीरे धीरे व्हाइट हो रहा है। तो मतलब बेसिकली कि जो वहां से लाइट निकल रही है उस हॉट बॉडी से, उसकी वेवलेंथ चेंज हो रही है। रेड की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है, सबको पता है, मैक्सिमम वेवलेंथ होती है रेड की। तो जो उसकी वेवलेंथ है रेडिएशन की वो टेम्परेचर के साथ चेंज हो रही है, टेम्परेचर बढ़ता चला जा रहा है, वेवलेंथ जो है वो रेड से चेंज होती चली जा रही है, शॉर्टर वेवलेंथ की तरफ ये शिफ्ट होती है। ठीक है, इसको हम wien's displacement law भी बोलते हैं, हम आगे जाके पढ़ेंगे, इस पूरे डिटेल में समझेंगे चीजों को। तो मैं ये समझाना चाहता हूं आपको यहाँ पर जो पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो ये है कि रेडिएशन जितने भी निकलते हैं वहां से उन सब की वेवलेंथ डिफरेंट डिफरेंट होती है। और किसी टाइम पर अगर हम एक ग्राफ प्लॉट करें, उसको हम बोलते हैं spectrum of the black body radiation. Spectrum को हम अगर हम प्लॉट करना चाहते हैं तो वो ग्राफ बेसिकली दो फैक्टर्स के बीच में होता है। यहां पर एक साइड पे फ्रीक्वेंसी हो सकती है हर्ट्ज में, और इधर हमारे पास जो पैरामीटर होता है ना उसको हम ई न्यू डी न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और this is also called spectral energy density. ये ना नॉमेनक्लेचर आपको याद रखना है। स्पेक्ट्रल वर्ड लिखेंगे तो ठीक है, रेडिएशन एनर्जी डेंसिटी भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये स्पेक्ट्रल एनर्जी डेंसिटी है, ठीक है जी। और अगर हम इसका ग्राफ प्लॉट करें तो वो कुछ इस तरह की शेप हमारे पास आती है, ऐसे।
ये क्या है, ये हमें क्या बताता है? ये बताता है कि स्पेक्ट्रम बोला जाता है, ये बताता है कि हमें इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की जो रेडिएशन है उसकी एनर्जी इतनी है, इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की, ये न्यू वन बोल दिया, ये न्यू टू बोल दिया, इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की जो रेडिएशन है उसकी एनर्जी थोड़ी ज्यादा है। एक ऐसी फ्रीक्वेंसी भी है जिसके कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी मैक्सिमम है, ठीक है, maximum value of E nu D nu, एक इस तरह की भी हमारे पास फ्रीक्वेंसी है। तो ये वो है जो कलर डोमिनेट कर रहा है। जैसे आप रेड है ना तो प्रॉपर रेड नहीं होगा, उसमें और भी वेव्स होंगी, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के रेडिएशंस होंगे, बट एक कलर ऐसा होता है जो हमेशा डोमिनेट करता है। तो जो कलर डोमिनेट करता है उसकी फ्रीक्वेंसी यहां पे हमें मिलेगी, ठीक है, ये वो फ्रीक्वेंसी है जो कलर डोमिनेट करता है। अगर मैं अब एक ग्राफ मैंने यहां बना दिया, इसकी फ्रीक्वेंसी मैं बोल देता हूं कुछ न्यू एम बोल देते हैं जो डोमिनेट कर रहा है, तो ये इस तरह से है। और ये क्या बताता है कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर टी वन पे है ये ग्राफ। हमने बॉडी को गर्म किया, एक टेम्परेचर पे सेट कर दिया, ना हम टेम्परेचर बढ़ने दे रहे हैं ना कम होने दे रहे हैं, और उस टाइम पर हम फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बना रहे हैं और एनर्जी को कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो थ्योरेटिकल वैल्यू है, ये जो थ्योरेटिकल ग्राफ है वो इस तरह का आता है। बेसिकली थ्योरेटिकल नहीं है, ये एक्सपेरिमेंटल डाटा है, वहां से हमारे पास ग्राफ आ रखा है। अब अगर हम यहां पर टेम्परेचर बढ़ा दें तो क्या देखा जाता है, बहुत ही पेक्यूलियर चीज देखी जाती है कि अगर हम टेम्परेचर बढ़ा दें तो ये ग्राफ कुछ इस तरह का शिफ्ट हो जाता है ऐसे। ये टी टू टेम्परेचर पे है, टी टू यहां पर टी वन से बड़ा है, तो अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें हायर फ्रीक्वेंसी मिलती है। ये न्यू एम वन बोल देते हैं, ये न्यू एम टू बोल देते हैं। हमें हायर फ्रीक्वेंसी मिलती है, हाई टेम्परेचर पे हाई फ्रीक्वेंसी मिलती है, जो कलर डोमिनेट कर रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी। टेम्परेचर बढ़ाने से रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी, डोमिनेटिंग रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर रही है यहाँ पे। अगर इसी ग्राफ को इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ देखा जाए black body radiation के लिए तो वो कुछ ऐसा बनता है। इधर हमारे पास ई न्यू डी न्यू ही चलेगा, लेकिन अब हम नीचे लैम्डा की वैल्यूज को लेके चल रहे हैं, लैम्डा के कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी देख रहे हैं। तो एक ग्राफ मान लो ये है मेरे पास at a particular temperature T one, higher temperature पे ये पीक जो है वो इधर शिफ्ट हो जाएगी, इस साइड, लोअर वाली साइड। ये मेरा दूसरा ग्राफ टी टू टेम्परेचर पे है। तो अब lambda M one lambda M two, इसको wien's displacement law भी बोला जाएगा, अब हम इसको स्टडी करेंगे। तो ये ग्राफ्स हैं, black body radiation के ग्राफ्स हैं। अब ये एनर्जी डेंसिटी जो है इसको हम थ्योरेटिकली कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of Bose Einstein statistics. ये बाद में आया वैसे कॉन्सेप्ट, पहले इस ग्राफ को एक्सप्लेन करने के लिए लोगों ने बहुत सारे अटेम्प्ट्स करे <clears throat> और वो जो अटेम्प्ट्स हैं उसमें से एक बड़ा फेमस है जिसको हम बोलते हैं रेले जीन्स फॉर्मूला। इस ग्राफ को एक्सप्लेन करने के लिए ये फॉर्मूला ड्राइव किया गया। अब ये जो फॉर्मूला है ना, कुछ बच्चों के सिलेबस में हो सकता हो, आप अपनी यूनिवर्सिटी का सिलेबस चेक करें, B.Tech के स्टूडेंट्स हैं तो भी चेक करें, उनके सिलेबस में अगर ये है तो मैं ड्राइव कर दूंगा, लेकिन अभी मैं सिर्फ लिखूंगा इसके बारे में। तो जो रेले जीन्स फॉर्मूला है वो कुछ इस तरह का है, मैं फॉर्मूला लिखता हूं कि वो जो ई न्यू डी न्यू है ना, वो eight pi K T by C cube nu square d nu, ये सिंपल सा फॉर्मूला है इसका, ठीक है। हमें बेसिकली ये देखना है कि फ्रीक्वेंसी के साथ spectral energy density, E nu D nu, spectral energy density वो कैसे वेरी करती है। और इस इस फॉर्मूले से तो हमें ये पता चल रहा है कि जो हमारा ई न्यू डी न्यू है, थ्योरेटिकल डेरिवेशन है ये, that is directly proportional to nu square, directly proportional है, मतलब पैराबोला बनना चाहिए। ये हम पीछे आ जाते हैं, यहाँ पर ये हमारा फ्रीक्वेंसी वाला ही ग्राफ है। रेले जीन्स फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ये ग्राफ ऐसे बनना चाहिए, बस पैराबोला। पैराबोला की शेप तो आपको पता है ना। तो हायर फ्रीक्वेंसी के लिए जब मतलब अगर फ्रीक्वेंसी अगर हम बढ़ाते चले जाएं, अगर फ्रीक्वेंसी अप्रोचेस टू इन्फिनिटी है तो आपका जो ई न्यू डी न्यू है वो भी इन्फिनिटी को अप्रोच करना चाहिए, थ्योरेटिकली बता रहा हूं मैं। और जब इन्होंने 1900 ईयर के अंदर इस फॉर्मूले को ड्राइव किया black body radiation को एक्सप्लेन करने के लिए, तो उन्होंने देखा कि हमारा जो फॉर्मूला है वो लोअर फ्रीक्वेंसीज के लिए तो मैच कर रहा है, इस रेंज में तो मैच कर रहा है लोअर फ्रीक्वेंसी के लिए, बट हाई फ्रीक्वेंसी रेंज में हमारा ये फॉर्मूला फेल हो जाता है। और उसके पीछे रीजन क्या था, physics क्या थी, ये लोगों ने सोचना शुरू किया। अभी रीजन बताता हूं। प्लैंक्स ने फिर फॉर्मूला, सर प्लैंक ने फॉर्मूला फिर ड्राइव किया प्रॉपर, उसमें उन्होंने हेल्प ली bose-einstein statistical लॉ की और इस फॉर्मूला को बहुत अच्छे से ड्राइव किया, जो हम ड्राइव करेंगे अपने आने वाली क्लासेस के अंदर। अभी हम सिर्फ इसका कॉन्सेप्ट समझेंगे। तो इस फॉर्मूले को जब वो ड्राइव करते हैं तो उन्होंने देखा कि हमें ये जो क्लासिकल ट्रीटमेंट, हम इसको ना क्लासिकल ट्रीटमेंट बोलते हैं, रेले जीन्स ट्रीटमेंट क्या है अभी बताता हूं आपको थोड़ी देर के अंदर, ड्राइव नहीं करेंगे लेकिन थोड़ी physics बताऊंगा। उन्होंने किस तरह से इस फॉर्मूले को ड्राइव किया, उस ट्रीटमेंट के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अब पहले हम उसके लिए एक black body कंसिडर करेंगे, जो हम मानेंगे कि इस चीज को हम black body बोल सकते हैं थ्योरेटिकली। प्रैक्टिकली तो black body क्या है, कोई भी लोहे का टुकड़ा ले आओ, किसी मेटल का पीस ले आओ, उसको आप हीट करते जाओ करते जाओ करते जाओ तो उसमें से रेडिएशन एमिट होने शुरू हो जाते हैं, उसको black body बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो एक प्रैक्टिकल, जो एक थ्योरेटिकल black body है वो कैसी है, वो इस तरह की एक कैविटी जैसी शेप की है। स्फेरिकल कैविटी भी हो सकती है, एक क्यूबॉइड क्यूब शेप की भी हो सकती है। यहां पर एक होल है और उन्होंने माना कि एक इस तरह की बॉडी जिसके अंदर एक बार रेडिएशन चला जाए, ये दीवार से, वॉल से टकरा के रिफ्लेक्ट हो, फिर दोबारा रिफ्लेक्ट हो, फिर दोबारा रिफ्लेक्ट हो, ऐसे रिफ्लेक्ट होता होता कंप्लीटली अब्सॉर्ब अगर हो जाए कंप्लीटली अब्सॉर्ब होना चाहिए रेडिएशन, तो हम उस तरह की बॉडी को black body radiation बोलेंगे, black body बोलेंगे। अब इस वॉल के जो वॉल्स हैं दे आर परफेक्ट रिफ्लेक्टर्स। ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो आपको पूछी जाएंगी कि what do you mean by black body. तो black body radiation को एक्सप्लेन करने के लिए हमें थ्योरेटिकली एक बॉडी कंसिडर करनी पड़ेगी जिसके अंदर हम ये मानेंगे कि लाइट या कोई भी radiation, light is also radiation या हीट रेडिएशन, एक बार चला गया तो उसके अंदर कंप्लीटली अब्सॉर्ब हो गया, ठीक है। तो जब अब्सॉर्ब होगा टेम्परेचर बढ़ेगा, उस वजह से हम फिर उसका ग्राफ देखेंगे। तो ये एक थ्योरेटिकली कंसीडर्ड black body है जो रेले एंड जीन्स ने भी कंसिडर करी, और बाद में जब हम प्लैंक्स लॉ को भी ड्राइव करेंगे वहां पर भी इसी तरह की black body को कंसिडर किया जाएगा। तो हमारा जो फॉर्मूला था अभी के लिए जिसकी मैं बात कर रहा हूं, रेले जीन्स फॉर्मूला, वो ये है। मैं दोबारा से लिख रहा हूं फॉर्मूला ताकि आपको थोड़ा ध्यान रहे। Eight pi K T upon C cube nu square d nu, ठीक है। और इसकी मेन दिक्कत यह है कि हाई फ्रीक्वेंसी पे ये इन्फिनिटी को अप्रोच करता है as nu approaches to infinity, but experimentally this is wrong, this is not true. तो हमें तो एक्सपेरिमेंट के साथ थ्योरी को मैच करना है ना, और इसी तरह से जब हम थ्योरी डेवलप करते हैं तो वहां से नई physics निकलती है। अब ऐसे ही सर प्लैंक जो थे वो भी इस प्रॉब्लम के ऊपर बहुत ज्यादा सोच रहे थे कि इसको कैसे सॉल्व किया जाए, इस फॉर्मूले में ऐसी क्या मॉडिफिकेशन करी जाए कि ये फॉर्मूला हाई फ्रीक्वेंसी पर जाकर हमें एक कांस्टेंट वैल्यू दे दे। जैसे हमें यहाँ पे पता है ना कि हाई फ्रीक्वेंसी पे जाके हमें यहाँ पर वैल्यूज मिल रही हैं जो कि कांस्टेंट और बाद में जीरो हो जाता है, मतलब ये जीरो को टच करता है ग्राफ। तो अभी हमें उस तरह का फॉर्मूला यहां से बनाना है, हमें नहीं बनाना। ये प्लैंक सर ने सोचा उस टाइम पे कि इसमें क्या चेंजेस आने चाहिए फ्रीक्वेंसी के साथ, ये चीज न्यू के साथ, बाकी तो देखो सब कांस्टेंट्स हैं, इसके साथ ये कैसे मैं यहां पर फंक्शन में कोई चेंजेस करूं। और ये वाकई बाय हिंट एंड ट्रायल आया था उनके दिमाग में, बाद में उन्होंने उस फॉर्मूले को एक्सप्लेन किया। तो वो हिंट एंड ट्रायल के अकॉर्डिंग जो फॉर्मूला आया मैं वो बता रहा हूं। ये प्लैंक्स लॉ का फॉर्मूला पहले आपको याद होना चाहिए न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स के लिए, इसकी डेरिवेशन हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, अभी सिर्फ ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। E nu d nu, eight pi h by C cube, ये सब वही कॉन्स्टेंट्स हैं। यहां nu cube d nu upon, पिछले केस में न्यू स्क्वायर था, upon e raise to power h nu by K T minus one. तो ये रिलेशन उन्होंने लिखी और फिर इसको कंपेयर करा जो बोस आइंस्टाइन स्टेटिस्टिकल लॉ है उसके साथ भी ये मैच हो रहा है। तो उनको कहीं से लगा कि अगर मैं बोसॉन्स की गैस मान लूं लाइट को, और हम इस तरह का black body का कंसिडर करें केस कि उसके अंदर बहुत सारे फोटॉन्स जा रहे हैं और वो अब्सॉर्ब हो ही जा रहे हैं, और नंबर ऑफ फोटॉन्स जा रहे हैं वो अब्सॉर्ब हो जा रहे हैं, मतलब वेव्स की टर्म्स में ना बात करें, हम बात करेंगे फोटॉन्स की टर्म्स में तो ये एक्सप्लेन होगा। लेकिन ये आइडियाज बाद में आए, पहले इन्होंने सिर्फ रिलेशन को लिखा। पहले हम रिलेशन के ऊपर फोकस करेंगे कि ये रिलेशन कैसे एक्सप्लेन करती है हमारे ग्राफ को। ठीक है, ध्यान से देखो, अगर हम हाई फ्रीक्वेंसी पे चले जाएंगे, आप इसका ना प्लॉट भी बनाएंगे ना इस इक्वेशन का, तो बिल्कुल वैसा आएगा black body के जो हमने ग्राफ बनाया। लेकिन अभी हम दो एक्सट्रीम वैल्यूज को चेक करेंगे, हाई फ्रीक्वेंसी पे देखेंगे। हाई फ्रीक्वेंसी पे H nu is greater than greater than K T, मतलब ये फैक्टर बड़ा है, ये फैक्टर छोटा है, तो मतलब e raise to power h nu by K T जो है it will approach to infinity, मतलब इसका पूरा डिनोमिनेटर अप्रोचेस टू इन्फिनिटी हो जाएगा। तो इसका मतलब है E nu d nu approaches to zero. यही तो हम चाहते हैं ना, क्योंकि हमारा जो ग्राफ है वो हाई फ्रीक्वेंसी पे ऐसे टच कर रहा है, तो हाई फ्रीक्वेंसी पे अगर वो जीरो हो रहा है तो इसका मतलब है क्लियर है। ठीक है, ये टच वैसे नहीं करता, मैं सही बताऊं तो ये इस तरह से ऐसे साथ साथ चलता रहता है, बहुत स्मॉल हो जाता है। ठीक है, इन्फिनिटी पे जाके at very high frequency it goes to zero. तो ये हमारा ये वाला एक्सट्रीम पॉइंट एक्सप्लेन हो गया। लो फ्रीक्वेंसी पर भी देखेंगे, लो फ्रीक्वेंसी पर हमारा जो रेले जीन्स फॉर्मूला है जो मैंने अभी लिखा था उसके साथ मैच होना चाहिए रिजल्ट, क्योंकि उनका फॉर्मूला लो फ्रीक्वेंसी रेडिएशन के लिए ट्रू था। तो at low frequency let us check क्या होता है। आपको ये पता है कि एच न्यू जो होगा, अगर फ्रीक्वेंसी कम है तो न्यू बहुत छोटा होगा, तो it will be less than less than this constant term K T. अब ये चीज छोटी है, हमारे पास e raise to power x जो एक्सपोनेंशियल होता है, ई रेज टू पावर x, उसकी एक्सपेंशन अगर आप देखो, मैथ्स में आपको पढ़ाया जाता है, गूगल पे सर्च कर लेना, तो ये उसकी सीरीज एक्सपेंशन है। ये मैं एक्स की टर्म्स में अभी लिख रहा हूं। लेकिन अगर हमारा x, x की जगह यहां पर क्या है, h nu by K T, वो बहुत छोटा है ना, तो अगर हमारा x जो है वो बहुत छोटा हो तो हम ये higher order terms, x square वाली टर्म, x cube, क्योंकि that, that is very very small factor, less than less than one, तो जब आप x का स्क्वायर करोगे और छोटा हो जाएगा, क्यूब करोगे और छोटा हो जाएगा, तो ये टर्म जो है हमारी ये स्मॉल होती चली जाएंगी। तो उस केस में हम इसको सिर्फ वन प्लस एक्स लिख सकते हैं। तो e raise to power x one plus x है, अब हम उसमें पुट करेंगे। हमारा फॉर्मूला था E nu d nu eight pi h by C cube nu cube d nu upon e raise to power h nu by K T minus one. इस चीज को हम किससे रिप्लेस करेंगे, वन प्लस एक्स, मतलब one plus h nu by K T पे। किसके लिए, for low values of frequency, low frequency. मैं इसमें एक्सप्लेस कर देता हूं इसको, eight pi h by C cube nu cube d nu upon one plus h nu by K T minus one. तो ये कट गया, ठीक है जी, और एक न्यू यहां पे कट गया, और हमारा जो फॉर्मूला है वो ये बन जाएगा जो मैं अभी लिख के दिखाता हूं आपको, तो आप सॉल्व करके देख ही सकते हैं। यहाँ न्यू स्क्वायर बचा, ठीक है, तो ये बन गया एट पाई, ये के टी ऊपर चला गया, Upon c cube as it is, और हमारा जो एच है वो एच से कट गया, तो हम हमारे पास बचा न्यू स्क्वायर डी न्यू। तो ये कौन सा फॉर्मूला भी मैंने लिखा था, आप वीडियो को पीछे लेके जाके देख सकते हो कि ये वही रेले जीन्स फॉर्मूला है। तो लो फ्रीक्वेंसी पे मैच हो गया। तो सर प्लैंक को इतना तो पता चल गया कि ये जो रिलेशन मैंने सोची है, देखो उनके दिमाग में, साइंटिस्ट्स के दिमाग में ये इक्वेशंस कहाँ से आती है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। कैसे पता लगा कि इसके नीचे E H nu by K T minus one होगा? देखिए क्या होता है कि जब आप किसी फील्ड के अंदर बहुत ज्यादा डीपली काम करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो इस तरह की जो मैथमेटिकल फंक्शंस हैं, मैथमेटिकल इक्वेशंस हैं, उनकी ग्राफ, उनकी शेप्स, उनकी वेरिएशंस आपके दिमाग में आ जाती हैं कि इस तरह के इक्वेशन के लिए या इस तरह के ग्राफ के लिए हमें ये मैथमेटिकल फंक्शन चाहिए। और ऊपर से वो मैथमेटिकल फंक्शन किसी और physics के लॉ के साथ मैच कर रहा हो, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में ड्राइव किया था bose-einstein statistics लॉ के बारे में, जिसमें हम नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालते हैं in energy range E to E plus D E, वो फॉर्मूला आप देख लेना, उसके साथ ये डिनोमिनेटर मैच हो रहा है। तो वहां से फिर आइडिया आया कि black body radiation को अगर आपने एक्सप्लेन करना है तो आप अगर ऐसे सोचने की बजाय कि इस बॉडी के अंदर हमारे पास वेव गई है और वही वेव जो है वो रिफ्लेक्ट हो रही है, क्योंकि रेले एंड जीन्स ने ना ये वेव वाला कॉन्सेप्ट माना था, और डेरिवेशन में हम थोड़ा डिस्कस भी करेंगे कि उन्होंने क्या माना था जब हम डेरिवेशन करेंगे, क्योंकि हमें वहां पर भी एक छोटा सा पार्ट करना है रेले जीन्स का भी। तो उन्होंने वेव नेचर मान के ना लाइट का ये फॉर्मूला ड्राइव किया था जो मैंने अभी लिखा, और क्लासिकल नेचर मान के उन्होंने माना था कि लाइट जब एक बार अंदर चली जाती है कैविटी के अंदर, वहां स्टैंडिंग वेव्स बनती हैं। वो जो स्टैंडिंग वेव्स जैसे स्ट्रिंग के ऊपर बनती हैं, लाइट की भी स्टैंडिंग वेव्स बनती हैं, लेकिन एंड्स पे हमेशा नोड्स रहते हैं। तो ये कंडीशन लगा के रेले एंड जीन्स ने और डेंसिटी ऑफ स्टेट्स फाइंड किया था और वहां से फिर वो फॉर्मूला आया था, ठीक है। लेकिन सर प्लैंक ने ये बोला कि नहीं, जो हमारे पास अंदर वेव्स बन रही हैं वो बेसिकली पार्टिकल्स की फॉर्म में, फोटॉन्स की फॉर्म में है। लाइट वहां पर फोटॉन्स के जैसे बिहेव कर रही है और उनकी एनर्जी एन एच न्यू है जो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है, और N is here the total number of photons which are present inside the cavity. ये कॉन्सेप्ट लगा के, पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट का कॉन्सेप्ट लगा के इस चीज को एक्सप्लेन किया गया था। और जो हमने लास्ट लेक्चर में इक्वेशन ड्राइव की थी, कमेंट सेक्शन बताओ कि ये एन ई डी ई क्या है, मुझे यहां पे बताओ। ये इक्वेशन ना हमने लास्ट लेक्चर में ड्राइव करी थी, इसकी डेरिवेशन भी कर लेना अच्छे से। उसी इक्वेशन को देखो, यहां पे नीचे वैसा ही फैक्टर है, है ना, इसी इक्वेशन को हम यूज करेंगे। सर प्लैंक ने इस इक्वेशन को ही यूज किया और टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स present per unit volume पहले फाइंड किया, फिर वहां से अगर हमें नंबर ऑफ फोटॉन्स मिल जाएंगे कि black body के अंदर कितने हैं, वहां से हम फिर energy associated with each photon निकालेंगे, जिसको मैंने एनर्जी डेंसिटी बोलते हैं। एनर्जी डेंसिटी कुछ नहीं होता, total energy per unit volume होता है। किसकी एनर्जी? रेडिएशन की एनर्जी। रेडिएशन को फोटॉन्स मानोगे तो उन सारे फोटॉन्स की एनर्जी, टोटल एनर्जी, जैसे एन पता लग जाएगा ना मुझे तो उसको एच न्यू से मल्टीप्लाई करूंगा मैं लास्ट में जाके, वो एन ही फाइंड करना है कि अगर मेरे पास इस तरह की एक थ्री डी के अंदर क्यूब शेप की black body कंसिडर करी जाएगी, उसके अंदर बहुत सारे फोटॉन्स होंगे। फोटॉन्स और वेव्स दोनों ही नेचर हैं वे लाइट के, रेडिएशन के, और वो जो फोटॉन्स हैं वो एन है, वो हमें फाइंड करना है कि वो कितने हैं corresponding to those standing waves which are forming inside this black body। वो कितने फोटॉन्स हैं, वो नंबर को एच न्यू से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर वॉल्यूम से भी डिवाइड करेंगे तो एनर्जी डेंसिटी निकलेगा मेरे पास। वही एनर्जी डेंसिटी जो है वो सेम इक्वेशन, ये जो मैंने अभी प्लैंक्स लॉ लिखा रेडिएशन का, ये वाला, ये इक्वेशन हमें वहां से ड्राइव करने को मिलेगी। तो हम इसको ड्राइव करेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास के अंदर। डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इस प्लैंक्स रेडिएशन लॉ की डेरिवेशन करके दूंगा। तो अच्छे से समझना हमें physics को, physics में समझनी, चीजों को समझना बहुत जरूरी है। सिर्फ ये नहीं कि हम ऊपर ऊपर से चीजों को पढ़ रहे हैं। तो अगर आप डीप अंडरस्टैंडिंग करेंगे कॉन्सेप्ट्स की तभी physics पढ़ने का फायदा है, अदरवाइज तो फिर डेरिवेशन ही अगर करनी है, याद करके लिखनी है तो कोई फायदा नहीं है। आप लिखा होगा एक बार एग्जाम में जाके, फिर आप physics को एज ए करियर यूज नहीं कर सकते। अगर आप अभी BSc के स्टूडेंट्स हो और बाद में हो सकता है आप एमएससी physics करो, तब आपको ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत काम आएंगे। अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तब आपको सिर्फ इसी सेमेस्टर के लिए physics चाहिए, फ्यूचर में तो आप टेक्नोलॉजी का काम करोगे। फिर भी अगर आप कुछ पढ़ रहे हैं तो अगर आप समझ के पढ़ेंगे चीज़ों को कि ये कैसे किया, क्यों किया, तो फिर आपके दिमाग में वो जो है चीज़ों को समझने की, अंडरस्टैंड करने की और फर्दर डेवलपमेंट की जो हमारे स्किल्स हैं वो डेवलप होते हैं। तो now we will meet in next video. Thanks for watching.